आगाईज नमस्ते स्वागत है आपका हमारे एक नए ब्लॉग में भाई रोज रोज टाटा की गाड़ी के सारी मतलब पूरी डिटेल आपको दे दिया और आज मैं आपको एलेक्ट्रिक की 500 किलोमेटर वाली रेंज वाली गाड़ी दिखाता हूं जो भाई हमें नहीं मिलती ह ना हमने कभी अपलाई किया ना कभी लेने की कोशिश की और ये महंगी भी आती है इसका चार्जिंग कोस्ट के आता है आपको पूरा डिटेल बता देता हूं ये देखो विवाईडी है इसके पहले आपको गाड़ी दिखा देता हूं उसके बाद आपको पूरी डिटेल ब और भाई इसकी स्पीड जो आपको दिख रहे ही ना 240 यह 240 नहीं रखना है भाई इसे आप 80 पे चलाओगे बहुत बढ़िया रहेगा यह फ्रंट पे AC है पीछे पुरा बैक है है तो है तो है फाइब सीटर ही अभी आपको डिगगी भी खोल के दिखा देता हूँ यह इसका गेर है यह देखो आर यान डी रिवर्स नूटल ड्राइब और इधर बढ़िया हीट यह लिखा हुआ है पुरा आटो पार्किंग लाइट एकको और यह स्टार्ट इधर इसका चार्जिंग का है यह फ्रन्ट इस्पेस है यह गाड़ी का रेडियो लगा हुआ है और काफी अच्छा बैठने का इस्पेस है बाकि यह गेट ओट आप देखो कितना अच्छा बनाया है वह एकदम कंफर्टेबल है और यह गाड़ी आपको एकदम बढ़िया 500 किलोमीटर प्रेंज तक आराम से चलेगी और इसका थोड़ा समय डिगगी ओपन करके आपको दिखाता हूं यह आगे का सिस्टम है भाई यह देखो मिरर का है और यह चारो सीसे का है बाहर से गाड़ी आपको दिखाता हूं काफी मस्ट स्ट्रॉंग है यह सीसे पर बढ़िया लाइट चार्जिंग टाइम भी आपको बता देता हूं यह आगे का देखो कितना अच्छा लब दिखने में कितनी मुस्त लग रही है गाड़ी और इस साइड कितना अच्छा भी आईपी सीसा दिया हुआ है यह देखो बैक इसका यह जो है पीछे का है डिगगी तो साइद नहीं ओपन हो पाएगी इधर इसका चार्जिंग का है इसका चार्जिंग का किधर है वो देख के मैं आपको बताता हूं चार्जिंग का किधर से खुलता है इधर से तो नहीं है पता करता हूं इसका चार्जर कहां से खुलता है भाई इधर से इसे आफ करोगे ना फिर उसके बा तो इसमें slow लगा सकते हो, बाकी यह लगा रहेगा, यहाँ slow लगा सकते हो, दोनों निकाल दिया तो फास्ट लगेगी, यह बंद हो गई, एक टच पे है, मतलब अगर वहाँ से गाड़ी off हुई, तो टच करके आप इसे खोल सकते हैं, और भाई कितना मस्त इसका प्लेट है प इतना महिया अच्छा है, और यह पूरा दिख रहा है इसमें गाड़ी में, देखो यहाँ इसका चार्जर लगा हुआ है, इसमें fast slow दोनों लगता है, इसका fast का मैं बता देता हूँ, यही चार्जर है, इससे टाटा एक सार भी चार्ज होती है, यमजी भी चार्ज होती है, देखो इसके slow से भी यह, यमजी एस्टर चार्ज हो रही है, इधर यह लगा हुआ है, AC ठीक है, तो भाई अगर इसे आप AC पे slow पे चार्ज करते हो न, यह गाड़ी आपकी 0-200 जो है, यह 0-200 आपका slow charger पे चार्ज होगा भाई, बार घंटे में, और अगर आप इसे fast पे च यह गाड़ी चार्ज हो जाती है, और इधर AMG भी slow पे लगी है, जैसे slow पे लगी है, सेम चार्ज है, यही लगता है, इसका जो boot space है न भाई, यह 580 लीटर का है, यह मैं आपको दिखा देता हूँ, यह देखो इसका boot space है, काफी पीछे खाली है, तो यह है आपका 580 लीटर का boot space में बहुत बढ़ियां है, 520 किलो मीटर भाई, कमपनी बोलती है इसकी रेंज, लेकिन यह 500 किलो मीटर चलती है, बैट में भी आप इसका देखो, काफी अच्छा space है, बहुत बढ़ियां comfortable है, है तो गाड़ी भाई, 5C, इसका जो बैटरी है, 71.7 किलो वाट का बैटरी है, 520 किलो मीटर कमपनी इसकी रेंज की गारेंटी देती है, बताती है लेकिने 500 किलो मीटर को आराम से इजी तरीके से चल जाता है, चार्जिंग भी अच्छा है, गाड़ी की भाई, जो स्टार्टिंग पुराई से स्टार्ट है, और काफी अच्छी गाड़ी है, बहुत अगर आप 500 किलो मीटर का रेंज रखते हो, तो एक बार घर पे अगर आपने 12 घंटे चार्ज कर दी तो दो तीन दिन तो आपकी आराम से गाड़ी चल जाएगी, भाई अभी मुझे आ गई है राइड, मैं पहले चलता हूँ, एक राइड कम्प्लीट करके, फिर उसके परसेंट, एठोड़ा टाइम लेती है, और इसका बोल्टेज देखो, 577.2 वार्ट दिखा रहा है, करेंट 50 SOC, 55% पे चार्जिंग पे लगी थी, मालब इस्टार्ट जब हुई थी इसकी SOC, तो एक 55% चार्ज हुई थी, पावर है 28.9 किलो वार्ट, टाइम कितना हुआ, आनि कि 51 मिनट, चलो 52 ही ले लेते हैं, 52 मिनट में 96-97% हो गई है, अब इस गाड़ी में कैसे चार्ज होती है, और इधर देखो, जो 74% हुई है, भाई ये 10% पे लगी थी, और पावर इसको 30.3 किलो वाट का दे रहा है, 15.41 किलो वाट चल रहा है, 32 मिनट में 74 हुई है, ये भाई मैं आपको अंदर से दिखा देता हूँ, ये देखो, ये चार्जिंग बता रहा है, कितना कैसे याइसे, जब आप चार्ज में लगाओगे, इस तरीके से गाड़ी आपको दिखाएगा, और अब ये देखो, उनकल साफ कर रहे हैं, रेडी हो जाए, तो कैसे स्टार् और हम चल रहे हैं घर, क्योंकि हम ठक गए हैं, पूरी रात हमने नाइट ड्यूटी की है, एक दम बिल्कुल विना सोए, तो भाई ठकावर सी लग रहे हैं, थोड़ी तवियत भी खराब है, तो अब चल रहे हैं घर, और घर पहुच के फिर हम खाना ओना रेडी करके सो जा गाड़ी की कोना गाड़ी है, उसके बारे में भी हम आपको बता देंगे, आज का हमारा वीडियो कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट करके बताना, और अगर आप मारे चैनल पे नए हो, तो प्लीज आप चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर देना, गाईज आपका, मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आपकी तरफ से बहुत सपोर्ट मिलता है, भाई मिलते हैं आपको, लेक्स वाउग में, तब तक के लिए भाई, जय हिंदे